स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर और एक बार फिर जो है group फाइव के जो सवाल है उसमें से जो हमारे पास सवाल आया है उसमें से जो ट्वेल्थ पास वाले हैं एम पी पी ई बी में जो group फाइव का vacancy निकला है उसमें 12th पास वाले कौन-कौन से फॉर्म फिल कर सकते हैं और उसका क्या सिलेबस होगा और वर्क क्या होगा, इसके बारे में जो है सवाल पूछा गया है। तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों में। तो इसमें से जो सवाल आया है उसको मैं आपको बता देता हूँ कि जो 12th pass out हो चुके हैं उसमें क्वालिफिकेशन और जो क्राइटेरिया दिया गया है उसमें स्पष्ट लिखा गया है कि ट्वेल्थ में आपका बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री होना चाहिए और कुछ post ऐसे हैं जिसमें साइंस स्ट्रीम ही मांगा गया है, तो उनके लिए भी वो एलिजिबल हो जाते हैं उस post के लिए। आप क्या कीजिएगा, नोटिफिकेशन जब आप पढ़ रहे हैं तो उसमें से post कोड देखिए और उसके बाद नीचे जो शैक्षणिक योग्यता दिया गया है, शैक्षणिक योग्यता में स्पष्ट मेंशन किया गया है कि आपका बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री कंपलसरी है, वो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसका मतलब वो टेंथ प्लस ट्वेल्थ मतलब ट्वेल्थ वाले उसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा कोई दूसरा पॉइंट उसमें दिया ही नहीं है कि उसमें डिग्री, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, उसमें एज का ज़रूर ध्यान रखना है आपको, उसमें एज का दिया गया है, तो उसको आपको ध्यान में रखते हुए। बाकी ऐसे बहुत सारे post हैं और लैब अटेंडेंट का post है, लैब असिस्टेंट का post है, इसके अलावा आपके बहुत सारे सहायक के जो post निकले हुए हैं उसमें post कोड डले हुए हैं, तो वो आप चेक करेंगे तो उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। और बहुत सारे ऐसे post कोड हैं जिसमें केवल और केवल ट्वेल्थ के बेसिस पर वहाँ पर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, तो वो बहुत अच्छी बात है और उसके आधार पर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो post कोड आप देखिएगा और बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखा भी देता हूँ, कुछ इसमें से आप चेक कर सकते हैं। तो नीचे जब आप देखेंगे तो वहाँ पर शैक्षणिक योग्यता देखेंगे तो वहाँ पर इस तरीके से बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री दिया गया है ट्वेल्थ का। तो या ऐसा अगर जहाँ पर जिस post के लिए दिया गया है आप वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और जहाँ पर डिग्री डिप्लोमा है तो वहाँ पर शैक्षणिक योग्यता स्पष्ट मेंशन किया गया है, वहाँ आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो जिनके पास वो उस चीज़ का, जैसे रेडियोग्राफर का डिग्री सर्टिफिकेट है तो वो वहीं अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपके लिए शैक्षणिक योग्यता आपको देखना है तो टेंथ और ट्वेल्थ जिसका है बायोलॉजी स्ट्रीम से वो जो है आप दे सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कन्फ्यूजन वाली कोई बात नहीं है, आप आराम से शैक्षणिक योग्यता पर ध्यान दीजिए। जिस post को आप देख रहे हैं वहाँ नीचे जाइए, शैक्षणिक योग्यता चेक कीजिए। अगर वहाँ केवल एक ही पॉइंट में ट्वेल्थ लिखा हुआ है तो आप आराम से उस post में फॉर्म भर सकते हैं।